सुलो फैंट्स मेरा नावा कुछ और यह मेरा आईफोन है और अगर आप भी as a video content creator अपने आईफोन को primary device use करते हैं video content create करने के लिए और उसके बाद कोई windows laptop या PC में उसको process करते हैं मतलब कि edit करते हैं तो यह video आपके लिए काफी useful होने वाला है कुछ important settings और tips हम आपके साथ share कर करेंगे अगर आप नए आईफोन purchase किये हैं video content create करना start किये है windows laptop PC में move करने में बड़े size के फाइल को या फिर edit करने में compatibility कुछ भी issue आ रहा है तो काफी सारा इस video में settings और tips हम आपके साथ share करेंगे जो main problem है जिसके बारे में मैं इस video में बात करने वाले है वह है अगर हम यहा अगर हम अपने iPhone को normally अपने Windows laptop PC में wired तरीके से USB type A to lightning cable के through connect करते हैं तो हम यह जो दो छोटा फाइल है 37 second का और 10 minute 37 second का इनको तो access कर पाएंगे पट यह जो बड़े size का file है इसको हम access नहीं कर पाएंगे normally बट इस video को देखने के बात जो है आप इससे भी बड़े size के files को access कर पाएंगे normally क्या होता ना कि अगर 5GB के around का कोई भी file size हो जाता है तो उसको आप normally access नहीं कर सकते हैं जैसे आप देख सकते हैं कि यह जो वीडियो है यह around 5.45GB का हो गया है बागी यह वाला जो वीडियो है यह कम size का है यह 3.6GB का है तो हम इसको access कर पाएंगे तो जो 5GB के around का file size हो जाता जिस भी वीडियो का उसको आप normally USB type A to lightning cable के through connect करके access नहीं कर पाएंगे और किस तरीके से आप बड़े size के file को अपने laptop या PC में transfer कर सकते हैं copy paste कर सकते हैं वो हम आपको इस वीडियो में दिखाएंगे बड़ उससे पहले अगर आप अपने iPhone को as a video content creator video content create करने के लि यहां पर आपको एक option मिलता है transfer to Mac और PC और इसमें automatic और keep original दो setting दिया गया है अगर आप automatic select करके रखने हैं तो automatically जिस भी device में चाहे Mac में या PC में आप file transfer करते हैं photo या video तो compatible format में वो transfer हो जाएगा जो भी device में आप transfer कर रहे हैं Mac में या PC में तो उसके compatible format में वो transfer हो जाएगा अ उसी format में आपके Mac या PC में transfer हो जाएगा तो हम यहां पर automatic जो है वो use करते हैं आप चाहें तो keep original भी use कर सकते हैं इसके अलावा जो दूसरा important setting है उसके लिए आपको अपने iPhone के setting में आना है camera app के setting में जाना है यहां पर में format option मिलता है इसके उपर आप tap करेंगे यहां पर आप तो important setting है अगर आपने iPhone को as a video content creator video content create करने के लिए use करते हैं तो अब हम अपने iPhone को जो है ना यहां पर USB type A to lightning cable है जिसकी मदद से हम अपने laptop PC के साथ connect कर दिये connect करते हैं यहां पर हमको allow का एक pop-up देखने के लिए मिलेगा इस allow वाले pop-up को अगर आप allow करते हैं तब ही जो है न internal storage में जाते हैं DCIM फाइल पर जाते हैं यहां पर जो recent month का folder बना हुए इसके उपर अगर हम टैप करते हैं तो यहां पर आप देखेंगे कि सिर्फ दो video files ही शो कर रहा है एक जो है 188 MB का है और दूसरा जो है वह 3.35 GB का है बड़ जो तीसरा file था जिसका file size 5 GB से ज्यादा का थ वह यहां पर शो नहीं कर रहा है तो अगर आपको बड़े size के file को अपने Windows laptop PC में इस तरीके से wired तरीके से normally transfer करना है तो आपको Microsoft Store open कर लेना है अब यहां पर Microsoft Store open किये हैं और फिलहाल हम अपने iPhone को जो है इस cable से disconnect कर दिये हैं अब यहां पर Microsoft Store में iTunes सर्च करेंगे और यहां पर Terms and Condition जो है वो देखने के लिए मिलेगा जस्ट इसको आपको agree कर लेना है और यहां पर Microsoft Store को cancel कर देते हैं कट कर देते हैं यहां पर इस तरीके का एक welcome page जो है वो देखने के लिए मिल जाएगा जहां पर आपका आईटून से application का जो home page है वो open हो जाएगा इसके लाब आपक पीसी के तुरू connect करते हैं तो यहां पर सबसे पहले तो allow photo और media वाला जो access देना पड़ता था वो यहां पर pop-up देखने के लिए नहीं मिला यहां पर देख सकते हैं कि autoplay में iPhone जह वहां पर connected शो कर रहा है अब अगर हम यहां पर अपने my computer या this PC में जाते हैं यहां पर Apple iPhone के गिंडिन उपर खियन फुर करते हैं internal storage की उपर क्लिक करते हैं फिर यहां पर फोल्डर में जाते हैं smarter में जाते हैं यहां पर इख सकते हैं कि फाइल शो कर रहा है जिसमें 27 वाला है फिर 10min मिनट 37 सेकंड वाला और यह 16 मिनट वाला है जो कि 5.07 जीबी का यहां पे शो कर रहा है और अगर आपको इस तरीकिये से भी नॉर्मली शो नहीं करता है ना तो आप अपने आइफोन को सर्च कर लेना है और आइट्यून को ओपन कर लेना है और जब आप आइट्यून से अप्लिकेशन को ओपन करें यह उससे में आपका आइफोन जो है वो लाइटनिंग टू टाइप पे केबल के साथ आपको विंडोज लैपका या पीसी के साथ कनेक्टेट रहना चाहिए और आपको एक और पॉपप देखने के लिए मिलेगा ट्रस्ट का और उसमें आपको ट्रस्ट के उपर टैप करना है आपके आइफोन का पास्कोड आपको एंटर करना है और फिर जितना भी बड़े साइज का फाइल हो वो आप अपने लैप्टॉप पीसी में जस्ट पीसी के आइफोन के उपर टैप कीजेगा इंटरन स्टोरेज में जाइएगा और यहां पर जो भी लेटेस्ट फोल्डर होगा उसमें जो भी बड़े से बड़े साइज का फाइल होगा वीडियो होगा वह यहां पर आपको दिख जाएगा इनिशल डेस में जब हम भी अपने आइफोन के साथ कनेक्टेट रहता है तो फॉस्ट बार अपने आइफोन के सारे टाइप के फाइल्स को मदब फोटो और वीडियो को जो है अपने विंडोज लैप्लिकेशन को इसली एक्सेस कर पाएंगे अगर आप एक आइफोन यूजर है और अपने आइफोन को वीडि क्रियेट करने के रिए यूजर करते हैं तो बाकि अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं बिल्कुल फ्री है मिलते नेक्स वीडियो में बाबाए जैहन